हेलो गाइज, मैं फिर एक बार स्वागत करता हूं आपका सेवन मिनट ट्रिक पे। और गाइज यहाँ पे देख लेना मैं इन चीजों को कैसे आपको आज सिखाता हूँ। सेवन मिनट ट्रिक चैनल को लाइक कर लेना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना। अब ध्यान रखना, Unacademy पे कोई भी पेड कोर्स लेते हो आप लोग तो भाई साहब ये वाला रेफरल कोड यूज कर देना, ठीक है, चाहे एसएससी हो, चाहे बैंक, यूपीएससी, पीसीएस, डिफेंस, किसी भी कैटेगरी में। भाई साहब ये वाला रेफरल को आ, मुझे Unacademy पे सर्च करने के लिए भाई अजय कुमार मिठारवाल नाम से मुझे सर्च कर लेना। अजय कुमार मिठारवाल नाम से मुझे सर्च करोगे तो यहाँ से आपको बेहतर चीजें आपको मिल जाएंगी, बेहतर चीजें आपको मिल जाएंगी, अच्छी चीजें आपको मिल जाएंगी फ्री ऑफ कॉस्ट में। फ्री क्लासेस लेने के लिए ये वाला रेफरल कोड लगा देना, फ्री क्लास के लिए भी ये वाली चीज आपको यूज करनी पड़ेगी। ओके गाइस, पेड बैच के बारे में मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा। गाइस ये ड्यूरेशन फीस आपकी ये आप चेक कर लेना, ठीक है ना, खुद से। Profit and Loss की ट्रिकी सवाल बता रहा हूं जो आपको काम आने वाले हैं गाइज। ध्यान रखना, आपने कई बार ऐसे प्रश्न देखे होंगे, कई बार आपने ऐसे प्रश्न देखे होंगे। तो गाइज देखना, जब भी ऐसा प्रश्न आता है, एक व्यक्ति दो रुपए में तीन की दर से सेब खरीदता है, ध्यान रखना ये सेब खरीदता है, खरीदने का मतलब सीपी होता है, दो रुपए में तीन की दर से, तो रुपए ऊपर लिखो और वस्तु नीचे लिखो, ठीक है। अनुपात तीन रुपए में पांच की दर से बेचता था, फिर बेचने का मतलब एसपी हो गया, तो तीन रुपए में पांच की दर से, तो तीन बटा पांच। अब यहाँ पे क्या मैं कोई वस्तु मान लूंगा कि दो बटा तीन, यहाँ पे कोई वस्तु मान लूंगा, वस्तु क्या मान लूंगा, ये नीचे जो नंबर है ना तीन और ये पांच, इनका एलसीएम ले लूंगा। तीन का और पांच का मैंने एलसीएम लिया, कितना हो गया पंद्रह, तो पंद्रह को मैं इससे गुणा कर दूंगा भाई साहब, और पंद्रह को मैं इससे गुणा कर दूंगा, ठीक है। तो कितना हो गया तीन पंजे पंद्रह, तो पांच दूनी दस रुपए हो गया, और यहाँ पे हो गया पांच तिया पंद्रह, तो तीन तिया नौ, ठीक है ना। तो आपके पास में दस रुपए वाली वस्तु नौ रुपए में बेची गई, तो लॉस हो गया आपके पास में एक रुपए का। आउट ऑफ दस से, और भिन्नों को प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुणा करूंगा तो टेन परसेंट आपका राइट आंसर हो गया, टेन परसेंट आपका राइट आंसर हो गया। चलो आगे चलता हूं ऐसे ही क्वेश्चन पे। ध्यान रखना गाइस, जैसे ये वाला है तो मैं क्या करूंगा, पांच रुपए में चार की दर से सेब खरीदा, पांच रुपए में चार की दर से खरीदा सीपी, उसके बाद में चार रुपए में पांच की दर से बेचा, तो एसपी कितना हो गया, चार रुपए में पांच की दर से बेचा। तो मैं क्या करूंगा, इस चार का और इस पांच का एलसीएम ले लूंगा भाई साहब, समझ गए ना। चार और पांच का एलसीएम कितना हो गया, बीस हो गया, तो बीस को इससे गुणा कर दो और बीस को इससे गुणा कर दो, तो कितना हो गया, चार पंजे बीस और पचम पच्चीस, यहाँ पे पांच चौक बीस और चार चौक सोलह। तो भाई साहब पच्चीस रुपए वाली वस्तु को सोलह में बेचा तो नौ रुपए का लॉस हो गया, आउट ऑफ कितने से, पच्चीस से। भिन्नों को प्रतिशत में बदलूंगा तो सौ से गुणा करूंगा तो पच्चीस चौका सौ और नौ चौका छत्तीस। क्लियर। चलो आगे चलते हैं।
ये वाला प्रश्न आप होमवर्क में कर लोगे, ये वाला प्रश्न आप होमवर्क में कर लोगे, कोई दिक्कत परेशानी हो तो मुझे बता दो, ठीक है, कर लेना भाई होमवर्क में। अब यहाँ पे देखो ये वाला, एक दुकानदार कुछ वस्तु पांच रुपए में चार की दर से खरीदता है। देखो पांच रुपए में चार की दर से खरीदता है, पांच रुपए में चार की दर से खरीदता है सीपी। उसके बाद में उतनी ही वस्तु तीन रुपए में छह की दर से खरीदता, अभी भी खरीद रहा है, कितने रुपए में, तीन रुपए में छह की दर से, रुपए ऊपर वस्तु नीचे। फिर एसपी, इन सभी को मिलाकर छह रुपए में चार की दर से बेचते। तो ध्यान रखें सीपी कितने बार है, एक बार, और सीपी दो बार। जितने बार सीपी होगा उतने ही बार गुणा हो जाएगा, दो बार। एक बार था तो एक बार से गुणा करके मैंने कोई माथा पच्ची नहीं पचाई। फिर मैं इस चार छह चार का एलसीएम ले लूंगा, चार छह चार का एलसीएम बारह हो गया। तो ध्यान रखना भाई साहब, बारह आपके पास में एलसीएम आ गया, ये लीजिए बारह बारह और बारह। तो ध्यान रहे यहाँ पे कितना हो गया, चार तिया बारह, छह दूनी बारह और चार तिया बारह, कितना हो गया देखो, तीन तिया नौ तो एक, पांच तिया पंद्रह तो एक हो गया, तीन दूनी छह हो गया। सीपी कितना हो गया, पंद्रह रुपए ही हो गया, छह रुपए ही हो गया, इक्कीस रुपए सीपी हो गया। और यहाँ पे देखो छह तिया अठारह और अठारह दूनी छत्तीस एसपी हो गया। अब मुझे बताओ इक्कीस रुपए वाली वस्तु छत्तीस में बेच रही है तो लाभ कितने का हुआ, पंद्रह का, आउट ऑफ कितने से, इक्कीस से। और भिन्नों को प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुणा करूंगा तो तीन पंजे पंद्रह और तीन संते इक्कीस, पांच बटा सात का मतलब हो गया इकहत्तर सही तीन बटा सात प्रतिशत, कैंसिल आउट करोगे तो यही आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। समझ गए ना मैंने दो से क्यों गुणा किया, दो क्रय मूल्य थे, तीन क्रय मूल्य होते तो तीन से करते, चार क्रय मूल्य होते तो चार से गुणा करते, बस इतनी सी बात करनी है। चलो आगे चलता हूं। कई कई बार आपको ऐसा प्रश्न देखने को मिल जाता है, तो ध्यान रखना चार रुपए में पांच की दर से खरीदा, चार रुपए में पांच की दर से खरीदा, सीपी रुपए ऊपर वस्तु नीचे, इन सभी को मिलाकर पांच रुपए में चार की दर से बेचा। अब वस्तुओं की संख्या कैसे निकालोगे, वस्तु इस पांच का और इस चार का एलसीएम लेके, पांच और चार का एलसीएम बीस आ गया। तो भाई साहब मैंने क्या कर दिया, मैंने कुछ नहीं किया, बीस से इधर गुणा कर दिया और बीस से इधर गुणा कर दिया, कितना हो गया, पांच चौक बीस, चार चौक सोलह रुपए, चार पंजे बीस, पच्चीस रुपए। क्रय मूल्य सोलह रुपए, विक्रय मूल्य पच्चीस रुपए, लाभ कितने का होगा, नौ यूनिट का, जबकि प्रश्न कितने का लाभ बोल रहा है, तीन सौ साठ का, तो नौ यूनिट का वैल्यू तीन सौ साठ, एक यूनिट का वैल्यू चालीस। देखो किसी को ऐसा लगे मैं तेज बता रहा हूं तो सच में तेज बता रहा हूं, आपको सही से पढ़ना है तो पूरा लाइव पढ़ना है पूरी चीजों को, तो आप वाईफाई टू पॉइंट पे आके मेरे से पढ़ सकते हो। वाईफाई स्टडी टू पॉइंट ओ पे मेरी रोज क्लास होती है नौ ए एम पे, नौ ए एम पे मेरी लाइव क्लास होती है, तो सारे लोग वहां पे आके मेरे से पढ़ सकते हो। तो एक का वैल्यू चालीस और वस्तुओं की संख्या आपने कितनी निकाली थी, बीस यूनिट, तो बीस से गुणा कर दो, इसको भी बीस से और इसको भी बीस, कितना हो जाएगा आपके पास में आठ सौ। ओके गाइज, चलो आप इस वाले प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में दे देना, ध्यान रखना इनके सभी को दो दो से गुणा कर देना, वो वाला राइट ऑप्शन है। इसका आप कमेंट बॉक्स में आप आंसर दे दोगे जल्दी से, ठीक है गाइज, कितना आएगा, ठीक है ना। चलो आगे, मतलब ये एक हजार अस्सी है, इसका मतलब एक हजार अस्सी है, इसका मतलब एक हजार है और इसका मतलब वो देख लेना। ओके गाइस, लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को गाइस, और ये वाला रेफरल कोड लगा देना। Bye bye, take care and love you guys. बहुत अच्छा लगा, उम्मीद करता हूँ आपको चीजें बहुत अच्छी लगी होंगी। ओके, ऐसी ट्रिक शेयर करते रहा करो जिससे और लोगों को भी पता चल जाए।